हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। Welcome to CS CENTRE DELHI। हम आज एक ऐसे टॉपिक को कवर करने वाले हैं जो न्यूज़ में इसमें बहुत तेज़ी से चल रहा है और इस समय अगर आप भी सोशल मीडिया या फिर किसी न्यूज़पेपर से जुड़े होंगे तो इस समय देखेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। अब ऐसा मत सोचिए कि मैं सुप्रीम कोर्ट पढ़ाने वाला हूँ, इस वजह से मैं बता रहा हूँ कि आप देखेंगे तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया बहुत तेज़ी से बहुत ही हार्ड बोल्ड डिसीजन ले रहा है कई कॉन्टेक्स्ट पे लेकर के। कुछ कहने के लिए लोग ये भी कह सकते हैं कि जुडिशियरी की काफ़ी एक्टिव हो गई है, या फिर कह सकते हैं जुडिशरी अपने काम को अच्छे से जानती है और उसको जो है कि करती है। कॉन्टेक्स्ट में आज जो मैं बात करने वाला हूँ जो कि इलेक्शन, अ, बॉन्ड स्कीम जो है, electral bond स्कीम जो है, फिर उसके बाद जो jim carbett में इस टाइगर सफारी को इंट्रोड्यूस करने के लिए किया गया है उस कॉन्टेक्स्ट में हम बात करेंगे। फिर अगला एक टॉपिक आप हिस्टोरिकल पर्सनालिटी को लेकर के है, एक सावित्रीबाई फुले को लेकर के, और भी एक स्कीम है यहाँ पे मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि और कौन-कौन सी चार स्कीम। फिर उसके बाद एक, अ, Bio Gas को लेकर के है। चार टॉपिक मैं अपने इस लेक्चर में आपको सही से बता दूँ मैं कवर करने वाला हूँ। न्यूज में क्या है, न्यूज को पहले हम आपको कॉन्टेक्स्ट बताते हुए चलेंगे। देखिए, tiger safari at jim Corbett UK, UK मतलब उत्तराखंड है, ना कि यूनाइटेड किंगडम, अ, किंगडम की बात कर रहे हैं। यहाँ पे हम उत्तराखंड की बात कर रहे हैं। हमें पता है कि उत्तराखंड एक ऐसा स्टेट है जो इंटरनेशनल बॉर्डर और हिमालय रीजन के एरिया में पड़ता है। इसका क्रिएशन, इसका जो है कि जन्म ईयर 2000 में होता है। उत्तर प्रदेश से निकाल करके एक जियोग्राफिकल टेरिटरी मतलब भौगोलिक संरचना के आधार पे इसको एक अलग राज्य उत्तरांचल के रूप में दिया गया। But due course of time Uttaranchal का नाम चेंज करके उत्तराखंड दे दिया गया। उसी साल सन 2000 में दो स्टेट और क्रिएट किए गए थे, एक छत्तीसगढ़ और एक झारखंड, बिहार और मध्य प्रदेश से निकाल करके। तो यहाँ पे हमारा उत्तराखंड से कॉन्टेक्स्ट है। तो सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि न्यूज़ में क्या है। न्यूज़ में ये है, jim carbett एक नेशनल टाइगर पार्क है जो उत्तराखंड में सिचुएटेड है, बहुत पुराना है। पहला एक ऐसा ही जो कि नेशनल टाइगर National park है जहाँ पे प्रोजेक्ट टाइगर 1973 जो लॉन्च किया गया था, पहली बार आपका jim carbett में लॉन्च किया गया था, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है, jim carbett आपका उत्तराखंड में होता है। अभी न्यूज़ में जो चल रही है इसमें ये बात आ रही है कि इसका जो jim carbett का एरिया है वहाँ पे जो कि Tiger Safari जो है कि एरिया डिक्लेयर करने के लिए बात की चल रही थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इस पे जो है कि स्ट्रिक्ट डिसीजन लिया। उसने कहा कि आप जो है कि सफारी या फिर Tiger Safari या कुछ इस आधार पे आप कुछ करिए, कुछ ऐसा फॉरेस्ट रिजर्व एरिया में आप करते हैं तो उससे क्या होता है, इकोलॉजी इन्वायरमेंट को थ्रेट्स होता है, और आप डेवलपमेंट के आधार पर कुछ ऐसी चीज़ें नहीं कर सकते। लेकिन सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए Tiger Safari क्या होता है। देखिए, Tiger Safari एक ऐसा एरिया किसी रिजर्व एरिया के पेरिफेरियल एरिया मतलब उसके सराउंडिंग में डिक्लेयर कर दिया जाता है, जहाँ पे टूर एंड ट्रैवल जो जर्नलिस्ट मतलब जो ट्रैवल करने के लिए लोग आते हैं वहाँ पे देखते हैं। तो उससे कई चीज़ें होती है, वहाँ पे रिसोर्ट वगैरह भी डेवलप होते हैं, जिससे जो टूरिस्ट आते हैं वहाँ पे अपने आप को कुछ समय के लिए स्टे कर सके। तो उससे क्या होता है, जब होटल या रेस्टोरेंट या कैफ़े बनेगा तो फॉरेस्ट एरिया का कट होगा, एरिया को इनकैच किया जाएगा लोगों के द्वारा, उस क्षेत्र की भूमि को लोग वहाँ पे जो कि विकास के लिए जैसे घर बनाना, होटल बनाना, कैफ़े बनाने के लिए करेंगे। तो इन सभी कॉन्टेक्स्ट को लेते हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा देखिए आप ये सब काम मत करिए, अगर ये करते हैं तो कहीं जो है कि सही नहीं होगा। इसके साथ यह भी हमें ध्यान होना चाहिए मेरे दोस्तों, ठीक है, मैं अभी बता रहा हूँ आपको, जो एरिया है jim carbett का ये है पाखराऊ, ठीक है, क्या है पाखराऊ, पाखराऊ, पाखराऊ एक एरिया है जो आपका jim carbett के एरिया में पड़ता है। वहाँ पे Tiger Safari डिक्लेयर करने के लिए प्रपोजल लाया गया था। तो इस कॉन्टेक्स्ट में जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे यह भी बात चल रही है कि जो जिम, jim carbett, जो कार्बेट National park है, इसमें हम जानते हैं कि 1973 में जब प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट टाइगर, ठीक है, टाइगर जब इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है, पहला National park एज ये टाइगर रिजर्व के रूप में जो डिक्लेयर किया गया था दोस्तों, ये था आपका जिम, ठीक है, first tiger reserve Jim Corbett किया गया था। दूसरी चीज़ यह भी है कि Tiger Safari जो डिक्लेयर किया जाता है, डिक्लेयर जो किया जाता है यह किसी कानून वगैरह में नहीं मेंशन किया गया है। एग्जाम्पल के लिए wild, <clears throat> wild life protection, protection act 1973, seventy, seventy two या सेवेंटी टू, सेवेंटी टू है, सेवेंटी थ्री सेवेंटी टू वाले प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत नहीं किया गया है। लेकिन यह भी ये कहता है कि अगर कोई डिक्लेयर करना है आपको किसी एरिया को, आप ये प्रोटेक्टेड एरिया के रूप में, ठीक है, प्रोटेक्टेड एरिया के रूप में डिक्लेयर करना चाहते हैं तो आपको national tiger, national tiger, national conserve, tiger conservation authority जो है ये आपको 2006 में इस्टेब्लिश की गई। इसका अप्रूवल, प्री अप्रूवल, अप्रूवल ले करके आप जो है कि डिक्लेयर कर सकते हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में हम बात कर रहे हैं। इतनी क्लियर हो गई चीज़ें, क्यों न्यूज़ में था, क्या चक्कर था, इसलिए।
अब यहाँ पे देख सकते हैं कि यह भी चीज़ है कि जो Tiger Safari वगैरह होती है, ये आपको ना एक ऐसा मतलब एरिया प्रोवाइड किया जाता है जैसे वाइल्ड एनिमल जो होते हैं, जैसे Tiger Safari तो वहाँ पे टाइगर ही तो दिखेंगे ना, तो टाइगर को आप देखने जाएंगे, वहाँ पे देखेंगे, ये सभी चीज़ों को मतलब एक इंटरटेनमेंट एरिया सफारी, और समझ रहे हो, जैसे गाड़ी पे लोग चढ़ जाते हैं, खड़े हो जाते हैं और गाड़ी वैन लेकर के जाती है तो लोग देखते हैं, देखो टाइगर है, ये जो कि सियार है, ये भेड़ है, ये बकरी, लोग घूमने जाते हैं देखने। लेकिन गांव में तो लोग वैसे ही देखते हैं, हालांकि शेर नहीं देखते हैं लेकिन भेड़ बकरी नील गाय वगैरह देखते हैं। तो ऐसे ही जो रईस लोग होते हैं, पैसे वाले लोग अपना जाते हैं भाई टाइम पास करने के लिए, भाई चलो वहाँ पे हम Tiger Safari पे जो कि चले जाते हैं। तो ये एक ओपिनियन बस ही है, लेकिन उसको किसी कानून वगैरह में ऐसा अप्रूवल नहीं मिला है कि आप जो है कि उसको डिक्लेयर करिए या फिर उसके आधार पे कुछ आप चीज़ें लेकर के चलेंगे, ठीक है। तो अब हम ये देखिए, दरअसल जो ये बात आई थी पहली बार जो Tiger Safari की बात आई थी ये 2000, ठीक है, 2012 में इसका जो है कि चलन में आया था। किसी चीज़ को अगर हम शुरू करते हैं तो कोई पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम में इसका ट्रेंड होता है। जैसे इस समय यूथ में लोग हैं बियर्ड रखते हैं, दाढ़ी वगैरह बाल रखते हैं, क्योंकि इसमें ट्रेंड चला, चाहे क्रिकेटर्स हों या फिर पॉलिटिशियन देखेंगे मतलब शेप वगैरह बढ़ा करके चलते हैं, तो ये ट्रेंड है। पहले फिर चलेंगे देखे रहे होंगे बहुत टाइट फिटिंग पैंट चलती थी, फिर बेल बॉटम चलती थी, टी शर्ट, तो एक ट्रेंड होता है 10 साल 8 साल का। तो उस समय 2012 का ऐसा साल था जिसमें Tiger Safari डिक्लेयर करने का ट्रेंड चला था, लेकिन ऐसा कोई कानून वगैरह में नहीं है कि लॉ के अकॉर्डिंग किया जाता है, बट अप्रूवल चाहता है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के थ्रू इसको किया जा सकता है। पहला हमने आर्टिकल अपना डिक्लेयर मतलब स्टडी किया। अब दूसरा जो है कि हम यहाँ पे जो दूसरा अपना डिस्कशन करने जा रहे हैं, तो यहाँ पे मैं ये वाला हम पहले देखेंगे। हमने तो एक देख लिया Tiger Safari वाला, हम Supreme Court State Bank of India on the electoral scheme bond के कॉन्टेक्स्ट में हम बात करेंगे, ठीक है। तो हमने क्या कहा, Supreme Court, Supreme Court, SBI, फिर इसी के साथ यह कह सकते हो Election Commission of India plus यहाँ पे हम बात करेंगे electral bond स्कीम को लेकर के हम बातें कर रहे हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे जो मेरा बात करने का ऑब्जेक्टिव है, यहाँ पे क्या है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक जजमेंट सुनाया था, जजमेंट उसमें पीआईएल डाली गई थी, पीआईएल जो याचिका होती है, और इसने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से कहा कि जो electral bond स्कीम का था उसका पूरा आप डिटेल डिटेल्स जो है कि पब्लिक पब्लिक करिए, ठीक है। उसने आप जो है कि आपका पंद्रह मार्च शायद जो है कि डेडलाइन दिया था, तो पाँच मार्च को जजमेंट दिया और कहा आप एक हफ्ते के अंदर आप इसको डिक्लेयर करिए। लेकिन स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने पाँच को इसने सुप्रीम कोर्ट का आया जजमेंट और सात तारीख को ही मार्च को ही, ठीक है, मार्च को ही जो है कि इसने एस बी आई ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से कहा सर ऐसा है ना, जो electral bond स्कीम का पूरा जो डाटा बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, आप हमें टाइम दे दीजिए टिल जून जून थर्टी तक का, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट को जब ये बात पता चले, सुप्रीम कोर्ट ने देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा ऐसा है कि आप इधर उधर की बातें मत करिए, पॉइंट्स पे आकर के बात करिए कि हम आपको पंद्रह मार्च से मार्च से जो है कि ज़्यादा टाइम नहीं देंगे। If you not publish the data of the electoral bond scheme as a public, तो हम हो सकता है कि आपको कंटेम्प्ट कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कोर्ट का जो है कि केस कर देंगे। मतलब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मतलब ये हो गया कि कोर्ट के द्वारा दिया गया आदेश का पालन ना करना है, कोई ऑर्डर दिया गया हो इसको पालन ना करने पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का लगा सकते हो। तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये न्यूज में था। तो अब देखिए हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, यहाँ पे तीन चार ऑर्गेनाइजेशन को इन्वॉल्व कर रहे हैं। कितने ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ पे? पहला तो आपका सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है, पहला ऑर्गेनाइजेशन जो इन्वॉल्व है। दूसरा ऑर्गेनाइजेशन एस बी आई इन्वॉल्व है। तीसरा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है और चौथा ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, स्कीम है जिसको कहते हैं electral bond bond स्कीम। इसको देखिए दरअसल 2000, ठीक है, 2017 में फाइनेंस फाइनेंस एक्ट के थ्रू लाया गया था एज ये मनी बिल। मनी बिल आपका आर्टिकल 110 में मेंशन किया जाता है और इसमें जब लाया गया तो इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो आर्गूमेंट था, आर्गूमेंट था कि हम पॉलिटिकल फंडिंग पॉलिटी पॉलिटिकल फंडिंग को लेकर के फंडिंग को लेकर ट्रांसपेरेंसी लाना चाहते हैं, ट्रांसपेरेंसी। अब ट्रांसपेरेंसी के नाम पे ये बॉन्ड इशू कर दिया गया, चला भी अच्छा खासा, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे प्रेशर ग्रुप या फिर ये कह सकते हो एनजीओ, एनजीओ Association Democratic Republic, A D R, Association of Democratic Republic, ये आपका एनजीओ है। सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल डाला गया, ये जो कि पॉलिटिकल पार्टी मतलब पॉलिटिकल सेक्टर में बहुत अच्छा एज ए एनजीओ के रूप में काम कर रहा है। तो इसने पीआईएल डाला कि और इसने कहा कि सर ऐसा है कि जो electral bond है इसमें ट्रांसपेरेंसी है ही नहीं, कौन खरीद रहा है, किसको दे रहा है, कहाँ पता चल रहा है। तो अब इन्होंने कहा कैसे भैया, तो इन्होंने एडीआर जो और एनजीओ था इसने फिर अप, मतलब अप्रूवल दिया, मतलब पूरा डिटेल में, ठीक है, डिटेल में समझाया, डिटेल में समझाया, कहा देखिए मान लीजिए कि ये व्यक्ति ने जब बाई किया, ठीक है, बाई किया, खरीदा, तो इसने अपना डिटेल, डिटेल्स नहीं दिया, कोई आईडी नहीं दिया, कोई रजिस्टर नहीं हुआ, पहली चीज। दूसरी, बाई करने के बाद गिव, किसी पॉलिटिकल पार्टी को ये डोनेट कर देता है, ठीक है। और पॉलिटिकल पार्टी किस पॉलिटिकल पार्टी को देता है ये भी नहीं पता है, और पॉलिटिकल पार्टी ये बॉन्ड ले करके, ठीक है, ये बॉन्ड ले करके कहाँ जाती है, एसबीआई के ब्रांच में। क्यों? क्योंकि एसबीआई ही एक ऐसी बैंक है जो डेजिग्नेट या फिर प्रस्तावित की गई है कि electral bond को बेचेगी और दूसरी बैंक नहीं। तो अब इसके पास गए और इन्होंने पॉलिटिकल पार्टी ने कहा देखिए दस हज़ार का हमारे पास electral bond आया है, आप ये बॉन्ड ले लीजिए और हमें दस हज़ार रुपये दे दीजिए, ठीक है। तो इसमें तो ये एसबीआई को पता ही नहीं चला कि वास्तव में कौन खरीदा था, यहाँ से ये खरीदा था या बी खरीदा था। दूसरी चीज़ एसबीआई को ये भी नहीं पता चला है कि जो पॉलिटिकल पार्टी का लीडर दस हज़ार रुपया लेकर के आया है electral bond को, इसको कौन दिया है ये भी नहीं पता है। और जैसे ही ये आदमी पीछे मुड़ करके जाता है, एसबीआई को यह भी नहीं पता कि हम किससे electral bond लिए और किसको दस हज़ार रुपये कैश में दिए, कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं। हालांकि अब इसी का डिटेल, ठीक है, डिटेल आपको पब्लिश करना है। अब ये बहुत चैलेंजेस हो गया है किसके लिए, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लिए। लेकिन जब आपका 2017 में, 2017 में जब ये किया गया था, इशू किया गया था, उस समय की एक फाइनेंस सेक्रेटरी, फाइनेंस सेक्रेटरी हैं, इन्होंने कहा ये देखिए इम्पॉसिबल है, इम्पॉसिबल है, इम्पॉसिबल ये कह रहे हैं क्यों है? इनका कहना है कि जो दिया जाएगा ठीक है, आप बायर का, सेलर का, गिवन टेकन का सबका नाम दीजिए, लेकिन कुछ ऐसे कलर्स हैं।
कलर्स electral bonds पे प्रिंट होते हैं, ठीक है, कि ये एक नॉर्मल लाइट में दिखेगा ही नहीं कि वास्तव में रियलिटी क्या, ट्रांसपेरेंसी। बात समझ, जैसे आप टू थाउजेंड रुपीज़ की नोट्स ले लीजिए, आपने वो आर्टिस्ट मूवी देखा होगा, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट उसमें डिजाइन होती है, तो उस डिजाइन को देखने के लिए आपको पर्टिकुलर एक लाइट की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ तो मुझे एक मिनिमम लाइट की ज़रूरत होगी, तभी आप लोग हमें देख पाएंगे, सुन पाएंगे, कर पाएंगे और मैं पढ़ा पाऊँगा। तो वैसे उस चीज़ को भी करने के लिए चाहिए। तो अब ये तो हमने देख लिया कि कॉन्टेक्स्ट क्या है। अब लेकिन यहाँ पे यह भी समझिए, जो electral bond स्कीम लाई गई थी, ये आपका SBI, State Bank of India, quarterly, quarterly तीन तीन महीने का, एक तारीख से लेकर के दस तारीख के बीच में हंड्रेड मतलब one thousand, ten thousand, one lakh, ten lakh, ठीक है, वन करोड़ के डिनोमिनेशन में ये बॉन्ड, बॉन्ड इशू किया जाता है। बात समझ गए? तो अभी देखिए, अब यहाँ पे देखिए जो एसबीआई थी तकनीक क्या लगाई थी, एसबीआई इसको डेडलाइन सुप्रीम कोर्ट ने दिया था कि पंद्रह मार्च को आप जो कि पब्लिश करिए, लेकिन इसने नहीं किया। ने कहा कि हमें थर्टी जून दे दीजिए। थर्टी जून से पहले ही भैया आपका जो है कि, अ, थर्टी मई को या अट्ठाईस मई है शायद, हाँ अट्ठाईस मई टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तक लोकसभा का जो इलेक्शन होने वाला है पूरा गवर्नमेंट बन जाएगी। बात समझ रहे हो? तो इस वजह से इन्होंने गेम खेला सुप्रीम कोर्ट ने, लेकिन इशू किया है, लेकिन अभी क्या होगा कुछ कहा नहीं जा सकता। तो ये हमने दूसरा लेक्चर अपना बात किया, जिसमें हमने कहा, हमने एक कौन सा एक कर लिया, Tiger Safari का कर लिया, electral bond को कर लिया, और Biogas के बारे में हम बात करेंगे। अभी यहाँ पे हम आपको एक पीडीएफ ओपन करेंगे। पीडीएफ ओपन करें उससे पहले मैं आपको कुछ लुक्स दिखाऊंगा। ये देखेंगे Biogas प्लांट्स हैं। Biogas का मतलब ये हो गया, Biogas का मतलब जैसे एनिमल्स होते हैं ना, जैसे गाय भैंस होती है, तो उनका जो Dung होता है, Dung होता है मतलब जो गोबर होता है, ठीक है, गोबर क्या होता है, स्टोर किया जाता है, फिर यहाँ से इसको डिकम्पोज करवा करके मीथेन जो गैस होती है, यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कौन गैस, मीथेन, मीथेन गैस को यूज करते हैं। जब ये गोबर होता है तो गोबर में आपका देखिए मीथेन भी होता है।
मीथेन भी होता है प्लस वाटर होता है इसमें, ठीक है। वाटर जो कि हेल्प करके मीथेन को जो कि जनरेट करते हैं। भारत, अगर हम भारत की बात करते हैं तो भारत विश्व में, ठीक है, विश्व में प्रथम स्थान पे है, प्रथम स्थान पे है किसमें? कैटल, जो जानवर होते, जानवर, जानवर मतलब जो मतलब डोमेस्टिकेट किए जाते हैं, गाय हो गई, भैंस, बकरी, ये किया जाता है। और मिल्क प्रोडक्शन में, मिल्क प्रोडक्शन में भी जो है कि ये नंबर वन पे है। लेकिन काऊ, सी ओ डब्ल्यू, काऊ, गाय के दूध को प्रोडक्शन करने के लिए डेनमार्क, ठीक है, डेन डेनमार्क फर्स्ट प्लेस पे आता है। That is clear. Total overall मिलके गाय, भैंस, बकरी, गाय सबका दूध मिला के भारत सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करता है। लेकिन अगर गाय के दूध की प्रॉपर बात की जाए तो इसमें डेनमार्क फर्स्ट प्लेस पे आता है इन द वर्ल्ड लेवल पे। तो अब यहाँ पे क्या हुआ है, कॉन्टेक्स्ट क्या है, ये हमें पता चलना चाहिए, तभी हम जाकर के चीज़ों को एनालिसिस कर पाएंगे। तो जनरली देखिए ये कहा जाता है what is going on the from the distance like एक, ठीक है। मैं दूसरा पीडीएफ ओपन करता हूँ, उसमें जो कि आपको क्लियर दिखेगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक हिंदू में आर्टिकल आया हुआ था, आपको थोड़ा सा क्लियर नहीं दिख रहा होगा, बट मैं प्रॉमिस करता हूँ आपको पूरा एक एक लाइन क्लियर करके लेकर के चलूँगा। एक वैल्यू आया हुआ था, उसमें ये कहा जा रहा है कि जो गोबर होता है, गोबर होता है उससे कैसे हम एनर्जी क्रिएट करें और उसकी, उसका जो है कि हम प्रॉपर तरीके से यूज करें। एक सेकंड, थोड़ा सा आ, क्या हो गया, एक सेकंड, हमें टाइम तो नहीं होना चाहिए था, हमें टाइम दीजिए। तो कैसे हो सकता है, नहीं नहीं, यहाँ पे एक सेकंड, थोड़ा सा लाइट कटी है ना, तो इस वजह से कुछ प्रॉब्लम्स आ गई है, बट होना नहीं चाहिए था क्योंकि सिस्टम आपका इसी पे चल रहा था, इन्वर्टर बेस्ड है, बट कोई प्रॉब्लम्स आई रही होगी, ठीक है। तो इस चीज़ को अभी चेक कर लेते हैं हम, हमें दो मिनट दें, हो सकता है रिस्टोर हो जाए, तो ये रिस्टोर हो जाएगा तो और बेटर होगा, ठीक है। क्योंकि नॉर्मली हम सेवेंटी परसेंट अपना डिस्कशन कर चुके हैं और हो सकता है कि कुछ ऊपर नीचे हुआ हो, डोंट वरी, बस एक मिनट लगेगा फास्ट फॉरवर्ड मोड में जो कि ये ओपन हो जाएगा आपका। टेक्नोलॉजी होती है, टेक्नोलॉजी में तो कुछ ना कुछ डिस्टर्बेंस होता ही होता है और कुछ हुआ ही होगा, वहाँ से चीज़ें वो भी बंद हो गई होती अगर वैसी कोई दिक्कत आई होती तो। रिकॉर्डिंग चल रही होगी ना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आ, हम आपको यहाँ से देखते हैं, ठीक है।
रिस्टोर के लिए मांग रहे हैं, हम रिस्टोर कर लेते हैं, प्रॉपर हो जाएगा, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पे देखिए दरअसल ओके, हार्नेसिंग द एनर्जी को लेकर के हमने कहा कि जो एनिमल्स होते हैं उनके गोबर को मतलब किस तरह से एनालिसिस करके एनर्जी के रूप में करते हैं। अभी क्या हुआ है कि गुजरात में, गुजरात एक भारत का स्टेट है, हम सभी को पता है, कोस्टल एरिया है, वहाँ पे बाना संकथा, बाना संकथा एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे भारत की, ठीक है, जो वो नेशनल हाईवे है, दिशा थारड, दिशा थारड हाईवे है, ठीक है, गुजरात में बाना सरकारा डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ पे भारत की पहली और केवल एक गैस फिलिंग स्टेशन जो है वो बेस्ड है किस पे, डंग, मतलब जो गोबर के आधार पे एनर्जी प्रोड्यूस की गई पहला पेट्रोलियम या फिर नेचुरल गैस टंकी है, वहाँ पे जो कि आपको नेचुरल सीएनजी वगैरह चाहिए तो वहाँ पे आप कर सकते हो। तो पहला ये आपका वन लाइनर में हो गया, इसको पता होना चाहिए। अब ये कह रहे हैं कि how is the cattle dung useful the income generate, मतलब आप ये कह सकते हो कि अगर भारत में विश्व के सबसे ज़्यादा कैटल्स पाए जाते हैं, उनका जो वेस्ट होता है उससे हम कैसे फार्मर्स के इनकम को भी डबल कर सकते हैं, ये एक आपके लिए प्रोड्यूस करती है। रूरल वुमेन्स को स्पेशली उनको जो है कि इंपावरमेंट करने के लिए भी काम करेगा, ये चीज़ हो गई। फिर उसके बाद एक हमारे इंफॉर्मेशन के लिए है, जो अडल्ट एनिमल्स होते हैं एक दिन में 15 से 20 किलो जो है कि फ्रेश डॉग जो कि ये डेली प्रोड्यूस करते हैं। जो गोबर एक एनिमल, साधारण भाषा में एक जानवर जो एडल्ट है, एडल्ट का मतलब वो दूध देती हो, प्रेग्नेंट हो, एक दिन में 15 से 20 किलो जो कि गोबर वो प्रोड्यूस करती है। और दूसरी चीज़ है कि जो छोटे बच्चे होते हैं वो 5 से 10 किलो करते हैं। और ये जो गोबर होता है उसमें फ्रेक्स जो डग होता है उसमें 80 से 85% वाटर होता है। क्या होता है? पानी होता है उसमें, और रेस्ट ऑफ अलग होता है, 200 ग्राम ड्राई। और अगर हम बात करें कि 1 K G weight hardly 200 gram on drying पे होता है। तो अब ये देखिए, अगर हमें जो गैस गोबर होती है उसमें मीथेन प्लस वाटर मिलता है, और मीथेन क्या है, ये एक फ्यूल की तरह काम करती है। फिर उसके बाद Bio Gas प्लांट रिक्वायर होता है फ्रेश डग। ऐसा नहीं है कि जो गोबर होता है 10 दिन आप उसको सुखा लीजिए तब लेकर के, उसको एकदम फ्रेश जो है कि डग चाहिए होता है, तब जो इसमें कंटेंट होता है क्या, मीथेन अलोंग विद वाटर। तब मीथेन जो होता है प्रोड्यूस किया जाता है जो एनिमल्स होते हैं उनके आंतरिक जो स्टोमेचा होता है, उन जो चार स्टोमेचा होते हैं उनमें से एक जो कि ये प्रोड्यूस करता है, ठीक है। फिर उसके बाद प्लांट मटेरियल, जहाँ पे प्लांट्स को मटेरियल होता है उसको उसमें डाला जाता है, उसको फ्रैगमेंट करके तोड़ा जाता है बाई किसके, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा, बैक्टीरिया के द्वारा उसको डिकम्पोज करवा के फिर वहाँ से मीथेन गैस को कैप्चर्ड किया जाता है। फिर उसके बाद फर्दर द डाइजेस्टिस। फिर अब आगे आकर के बात करते हैं, dung left to dry in the open release both water and methane realise its fuel value. Dung इस वजह से आप बात कर सकते हो। तो इस ये जो बेसिक आर्टिकल था हमने बात किया। अब एक और आर्टिकल बहुत ही इम्पोर्टेंट है, और जब हम इंडियन नेशनल मूवमेंट या फिर इंडियन मॉडर्न इंडिया पढ़ते हैं तो आप ज्योतिबा फुले के बारे में आपने सुना होगा, उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले, उनका एक कोट था वुमेन को लेकर के, क्योंकि उन्होंने वुमेन सेक्टर में बहुत अच्छा काम किया था। तो उनका ये कहना है कि विदाउट एडुकेशन वुमेन जो एक बरगद के पेड़ की तरह होती है, ठीक है, बरगद के पेड़ की तरह होती है। तो कहने का मतलब होता है अगर वुमेन एडुकेट नहीं है, ठीक है, तो ना तो उसकी जड़ें हैं और ना ही वो पत्ता है। जड़ें अगर हैं तो वो आने वाले पीढ़ियों को अच्छी जो कि भविष्य देगी, अगर उसमें पत्ते हैं तो प्रेजेंट टाइम में वर्तमान के लोगों को छावा छाएं देगी, ठीक है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये बात है। ज्योतिबा फुले अगर हम बात करें इनका, इनको ने दरअसल बहुत मतलब अच्छा काम किया था in the field of the women education. अब समझिए कि उस समय इन्होंने इस कोट को यूज किया था कि वुमेन विदाउट एजुकेशन लाइक आए बरगद के पेड़ के जैसे हैं, पत्तियों के, ठीक है। तो कहने का ये ऑब्जेक्टिव यहाँ पे कि एजुकेशन का इम्पोर्टेंस ज्योतिबा बाली फुले की जो पत्नी थी, ठीक है, यहाँ पे सावित्रीबाई फुले, इन्होंने इम्पोर्टेंस उस चीज़ को लेकर के समझा। तो आज का मैं डिस्कशन अपने यहीं पे करता हूँ, हालांकि आगे दिया गया बट मैं आपको जो कि नट शेल में जो है कि बता दिया कि रीजन क्या है, कैसे है। तो आज के लेक्चर में इतना रहेगा, बीच में डिस्टर्बेंस हुआ है तो sorry for that. I hope all of you mature and can understand the technology, just technology not your human. थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा, शट डाउन और डिस्टर्ब होगी, माना होता थोड़ा सा फीवर बुखार होता तब भी चलता, राइट। तब तक के लिए thank you, thank you very much discussion.